नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको नशे की लत या ड्रग्स की लत को छुड़ाने के लिए कुछ घरेलू उपचारों के बारे में बताएंगे। नशे की लत होना एक बीमारी है जो किसी व्यक्ति के मस्तिष्क और व्यवहार को प्रभावित कर सकती है। कुछ पदार्थ जैसे अल्कोहल, मारिजुआना और निकोटिन को भी नशे ही के रूप में माना जाता है। जब आप इनके आदी हो जाते हैं तो इनके कारण होने वाले नुकसानों को जानने के बावजूद भी इनका उपयोग जारी रखते हैं। नशे की लत सामाजिक माहौल में खुद की संतुष्टि के लिए नशीले पदार्थों के उपयोग से शुरू हो सकती है, जिसके बाद लोग इनका प्रयोग बार-बार करने लगते हैं। इसके अलावा कुछ लोगों में ओपियोइड्स से पूर्ण नशीले पदार्थों की लत किसी के द्वारा बताने और स्वयं के द्वारा इनका सेवन करने से प्रारंभ होती है। ऐसा देखा जाता है कि शुरुआती दौर में कोई दोस्त या फिर रिश्तेदार इनको लेने की सलाह देते हैं। आप कितनी तेज़ी से इन दवाओं आदि होते हैं, वह इनके जोखिम, दवाओं को भिन्नता पर निर्भर करते हैं। कुछ दवाएं जैसे ओपियोइड से लत लगने का उच्च जोखिम होता है और अन्य की तुलना में लत लगने का मुख्य कारण भी होती है। जैसे जैसे समय बीतता जाता है, आपको इन नशीले पदार्थों की अधिक खुराक की आवश्यकता होती है। जल्दी आपको बेहतर महसूस करने के लिए इसकी ज़रूरत होने लगती है। जैसे ही आप उपयोग बढ़ाते हैं, आपको लगता है कि इसके बिना आपका रहना मुश्किल हो जाएगा। नशीले पदार्थों के प्रयोग को रोकने के प्रयास में आप खुद को शारीरिक रूप से अक्षम व बीमार महसूस करते हैं। तो दोस्तों, आज हम आपको कुछ ऐसे घरेलू उपचारों के बारे में बताएंगे जिससे आप नशे की लत से निजात पा सकते हैं। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, अंगूर एक बेहतरीन एंटी ड्रग होता है। धतूरा, गांजा, भांग या शराब जैसी चीज़ों की लत से छुटकारा पाने के लिए अंगूर खूब खाना चाहिए। एक तो ये तुरंत नशे को खत्म कर देता है, दूसरा नशा करने की आदत को भी ये धीरे-धीरे कम करता है। 25 दिनों तक लगातार अंगूर खाने से शराब तक की लत छूट जाती है। शराब की लत छुड़ाने के लिए खजूर कारगर साबित हो सकता है। इसके लिए पानी में कुछ खजूर घिसकर दिन में दो या तीन बार ज़रूर खाइए। करेले का रस भी शराब की लत को छुड़ा देता है। बस इसे रोज़ सुबह आपको पीना होगा। साथ ही इससे शराब के कारण डैमेज हुई किडनी भी रिकवर होने लगती हैं।
दोस्तों, दिन में कई बार आप सेब के रस को ज़रूर लीजिए। ये भी एंटी अल्कोहलिक होता है। तंबाकू और सिगरेट की लत छुड़ाने के लिए 50 ग्राम अजवाइन, 50 ग्राम सौंफ और 25 ग्राम काला नमक मिलाकर बारीक पीस लें। फिर इसमें चार चम्मच नींबू का रस मिलाकर रात भर के लिए रख दें। अगली सुबह इस चूर्ण को गर्म तवे पर थोड़ा सा सुखा लें। अब इसे शीशी में भरकर रख लें और जब आपका मन तंबाकू या सिगरेट को करे तो इस चूर्ण को थोड़ा सा मुंह में डालकर चूसें। कुछ ही दिनों में तंबाकू से आपकी लत छूट जाएगी। सिगरेट से छुटकारा पाने के लिए जब भी कभी सिगरेट पीने का मन हो तो हरड़ को मुंह में रखकर चूसें। इससे आपकी सिगरेट पीने की आदत छूट जाएगी। तंबाकू से मुंह का कैंसर होने का खतरा बना रहता है। इसकी लत छुड़ाने के लिए दालचीनी को बारीक पीसकर उसमें शहद मिला लें। जब भी तंबाकू का मन हो तो तैयार किए हुए दालचीनी मिश्रण का सेवन कीजिए। सिगरेट और गुटखा छोड़ने के लिए आप रोज़ाना चार चम्मच प्याज का रस ले सकते हैं। इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।